कि ब्राम्मन का वेटा चाए मूर्ख हो लेकिन वो आगे ब्राम्मन ही करेगा पंडिताई ही करेगा छत्री का वेटा चाए वो कमजोर हो लेकिन वो आगे राज़ई बनेगा तो ये सामाजिक जो तानाबाना है ये जो पौंगा पंडिताई समाज में सुरू हुई है ये जो या फिर आज की तारीक में बेन जी हैं वो कर्म के अनुसार वरामन हुई की नहीं हुई कीस्वी सदी के दोर में जहां हम लोग मंगल ग्रह पे पहुँच रहे हैं जहां चंद्रियान थ्री पहुँच रहा है कुट्ता पालेंगे कुट्ते को पनीर खिलाएंगे लेकिन साव आदमी के उपर पिशाव करेंगे तो आप ऐसे ही कोई ब्रामन दोवे तिवारी मिश्राजी है किसी भी दलित भाई के उपर पिशाव करते रहे हैं ब्रावर नहीं बैठने देते हैं, जो मनवादी विचारधारा के लोग हैं जो RSS की विचारधारा के जो लोग Esteem समाज का सोशन करेंगे ही करेंगे सरकार हैं इनके खिलाफ कोई एक्षन नहीं लेगी यह हमारे लिए सर्म की बात है कि इस तरह की घटना इस समाज में हो रही है भाई यह बताईए कहीं दलित को जो है आप मुँपे पेसाव कर रहे हो कहीं दलित को आप जूतों से पीट रहे तो यह कैसे समाज का सरजन बीजेपी कर रही है दया संकर सिंग ने पास साल पिछली वार जो है मायवती बेंजी के खिलाफ एक आपती जनक टिपड़ी करी उन्हें पार्टी से बाहर निकाला गया तो उनकी पतनी को चुनाव लड़वा दिया गया पतनी मंत्री बना दी अब बताईए कहां आप दलितों और सोसितों का सम्मान कर रहे हैं दया संकर ऐसा व्यक्ति था जिसने पूरे दलित समाज की जो हम एक तरीके से कहें बेंजी जो है इस समय आज की डेट में दलित समाज का प्रतने दित्तों कर रही है तो उनका अपमान करने वाले व्यक्ति को नवता से बढ़के कुछ नहीं है लेकिन बीजेपी ने समाज एक ताना बाना इस कदर बिगार रखा है कि जो मनवादी विचारदारा के लोग है जो अपने आपको सुरेष्ट मानते हैं तो वो दलित सोसित वंचित को चुकि हमारे समाज का ताना बाना ऐसा ही बुना है द्रम गरंत के अटे ना सरिजट तो इसलिए मांते हैं ना अट आए धरम गरंत तो जो एक्जैक्ट धरम गरंते वो यह थे कि कर्म के हिसाब से आदमी महान बने ब्राम्मन कौन होता था जिसके कर्म अच्छे होते तो जो पढ़ने लिखने में उस्यार होता था वो गया सा ब्राम्मन छत्री कौन होता था जो बलसाली होता था वैसे कौन था जो ब्यापार में तेज था और सूद्र किसे बोला गया था भाई जो मंद बुद्धी है जो कु पंडिताई ही करेगा छत्री का बेटा चाहे वो कमजोर हो लेकिन वो आगे राज़ाई बनेगा तो ये सामाजिक जो ताना बाना है ये जो पौंगा पंडिताई समाज में सुरू हुई है ये जो धरम के ठेकेदार है इन लोगों ने करी है अब ये बताईए कोई पड़ा ले कर्म के अनुसार लेकिन Samaj के ठेकेदार है वो इने बरावरी पे मानने को तियार नही नहीं है तो जो ये जाती विसमता बनाई गई और यही वो लोग हैं जो संबिदान का विरोध कर रहे हैं यही वे जो लोग है यह लोग आरच्छण का विरोध कर रहे हैं कहरें साब आरच्छण जो है वो नहीं होना चाहिए और जबकि इनको आरच्छण की मूल भावना नहीं पता है कि आरच्छण कोई आर्थेकादार पे नहीं दिय आराच्छड इसलिए दिया गया कि इन लोगों का आपने पांच अजार साल सोसड किया इनकी जो पीठ पे जाड़ू बंदवाई आपने साथ कि इनकी जो जहां जहां पे इनके कदम पड़ेंगे तो वो जमीन अपवित त्रो जाएगी इनकी साथ परचाई से आपको पाप ल काम नहीं कर पा रहा है विचारा संविधान भी इस समय जो है आई सीउ और वेंटिलेटर पर पढ़ा हुआ है क्योंकि इस सरकार ने संविधान को वेंटिलेटर पर करके छोड़ दिया है और यह हमारे और आपके लिए वड़े सर्म की बात है कि आज के दौर में 21 सदी के द पढ़ रहे हैं और हम लोग ऐसी पौंगा पंडिताई में फसे हुए हैं हम लोग दलित को जो है जानवर से भी गिरा हुआ समझते हैं कुट्टा पालेंगे कुट्टे को पनीर खिलाएंगे लेकिन साब आदमी के उपर पिशाव करेंगे तो आप क्या संदेश देना चाहे तो वो तो मनु का संविदान लागू कर दें हाला कि वो संविदान बन रहा है इनका मनु संविदान बन रहा है देखो ऐसा है कॉंग्रेस ने तो बहुत कुछ किया देश के लिए दलश सोसित वंचिज जो समाज है सब को बरावरी में लाने की पूरी कोशिश करी लेकिन ब इंदू मुसलिम हो गया एक समाज में इंदू मुसलिम के नाम पे खाई बन गई तो अब इन लोगों ने EWS आरच्छड दे के सवर्डों और दलित सोसित वंचितों को अलग कर दिया यहां भी खाई बना दी वह 10% जब सेनों ने आरच्छड दिया है अब आप देखो जो EWS की मेरिट आती है कई जगे वह SC, ST और OBC से भी नीचे चली जाती है क्योंकि उनकी संख्याई 12-15% है 12-15% लोगों को आपने 10% आरच्छड दे रखा है और जो 85% है उनको आपने 50% आरच्छड दे रखा है और उस 50% को भी आप इमांदारी से नहीं भर रहे हो उसमें भी आपन दुनिया भर के जो है क्रीमी लेयर लगा रखा है कहीं नोन क्रीमी लेयर लगा रखा है कहीं आप यह कह रहे हो साब SCR अच्छड में जातव हक खा रहा है आप कह रहे हो साब STR अच्छड में जो है वो मीना हक खा रहा है आप कह रहे हो साब OBCR अच्छड में कुर्मी और यादव हक खा रहा है अरे पहले जनगरना कर वालो कि कितने कुर्मी है कितने यादव है कितने मीना है उस हिसाब से उनको हिस्सेदारी दे दो हिस्सेदारी और संख्या उस पे आप बात नहीं करना चाह रहे आप सिर्फ और सिर्फ सामाजिक सोहारत को बिगार रहे हो तो हम ल जाती को लेको हो, धर्म को लेके हो, संपरदाय को लेके हो, गरीबी अमीरी को लेके हो, तो इस खाई को हम लोगों को मिलके पाटना पड़ेगा, जो हमारा बहुजन समाज है, इसको मिलके इस पर काम करना पड़ेगा, और उसके लिए सबसे जो एक अचूक रास्ता है, वो है सिच्छा, जब तक समाज सिच्छित नहीं होगा, जब तक अमारा बहुजन समाज सिच्छित नहीं होगा, दले सोसित वंचित समाज जब तक सिच्छित नहीं होगा, जब तक वो मुख्यदारा में नहीं आएगा, अपने मौलिक अधिकारों को नहीं समझेगा, कावड ढोना बंद नहीं करेगा जब तक इन पंडितों की गुलामी करना बंद नहीं करेगा जब तक इन मंदिर में घंटा बजाना बंद नहीं करेगा हाथ में किताब जब तक नहीं लेगा मुख्धारा में नहीं आएगा तब तक हमारे समाज का भला नहीं होगा ऐसे ही कोई ब्राम्मन दोवे तिवारी मिश्राजी है किसी भी दलित भाई के उपर पेशाव करते रहे हैं। तो सरकाल लीपा पोती करती है किसाब जो है इधर बुल्डोजर चला दिया उधर चला दिया हलकी सी कोई धारा लगा देती है फिर उसकी दस दिन पंद्रे दिन वाद जमानत हो जाती है। तो इस चीज पे मौजूदा सरकारों को ध्यान देना पड़ेगा चूंकि केंद्र में बीजेपी की सरकार है तो जवाब दे ही बीजेपी की होगी। जवाब दे ही मौधी जी की होगी। मौधी जी इस बात पे कुछ करना नहीं चाहरे कहने को वो जरूर कह देते हैं कि साब पहले हमने दलित राष्ट पती बनाया अब आदिवासी राष्ट पती बना दिया और मैं खुद ओवी सी हूँ। लेकिन आप पिछले दस साल में देख लो इन्होंने दलितों आदिवासी और पिछणों के लिए कितना काम किया तो उससे आपको पूरा एक आईना और पूरी एक तस्वीर साफ तोर पे दिख जाएगी। आदिवासी समाज ने बीजेपी के खिलाफ बोटिंग करी है। और इस तरह का कोई एक गटना नहीं थी। एक नाबालिक बेटी जो इन दौर में गूमी थी। जिसका बलातकार हुआ था और जिस पर जो आरोपी थे उन पर कोई कारवाई नहीं थी। तो उसको भी पूरी प्रदेश की जनता ने देखा और इस तरह की जो गटनाएं हैं इत्तर प्रदेश में भी इसी तरह की गटनाएं हो रही हैं। चाए उत्तर प्रदेश हो चाए मद्द प्रदेश हो दोनों जगए डवल इंजन की सरकार रही हैं और दोनों जगए इस तरह की जो गटनाएं ह का सोशन करेंगे ही करेंगे सरकारें इनके खिलाफ कोई एक्षन नहीं लेगी सरकारें जो है चाए प्रसासन हो चाए सासन हो ये निकम्मा है और मूख बनके बैठा हुआ अब आप ये बताईए इतनी बड़ी घटना हो गई लेकिन उसके बाद भी प्रसासन की तरफ से कोई स सर्म की बात है ये हमारे लिए सर्म की बात है कि इस तरह की घटना इस समाज में हो रही है भाई ये बताईए कहीं दलित को जो है आप मुह पे पेसाव कर रहे हो कहीं दलित को आप जूतों से पीट रहे हो कहीं दलित के जो है अपने जूते पे दलिक से थूंका हुए कर देते हो तो यह कैसे समाज का सरजन बीजेपी रही है और ऐसे करने वाले लोगों को सरकार इनाम दे दे देती है तो समर्थन में os समर्थन पूलता है, समाज तो देखो जैसे सरकार चलेगी उस्हिसी इसाब से समाज को चलाएंगे अब ये हमारे लिए दुर्भाग की बात है कि समाज को गलत दिसा में सरकार लेके जा रही है काइदे में सरकार को ऐसे लोगों के खिलाफ सक्से सक्त कारवाई करनी चाहिए लेकिन सरकार क्या कर रही है सरकार एक गलत संदेश दे देती है कि नहीं आप करो आप जो कारेवाई करना चाहते हो आप करो हम आपके पीछे जो है डानस बनाने के लिए खड़े आप बताईए कुलदीप सेंगर जैसे लोग चिन में अनंद जैसे लोग इसके अलावा बरिजभूसन सरन सिंग जैसे लोग और जो मद्धपरदेश की हम बात करें तो वहा में भी इस तरह की अरकत करी थी ऐसे ही उत्तर प्रदेश में